हेलो नन्हे दोस्तों, मैं NARESH SHARMA एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ एक नया टॉपिक लेके। मोशन के रिगार्डिंग ये हमारा थर्ड पार्ट है मोशन का, सो वो आज हम शुरू करने जा रहे हैं और आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। सो आज इस टॉपिक के साथ ही हमारा जो मोशन का टॉपिक है वो ख़त्म हो जाएँगे और फिर हम कल से जो है इसके एमसीक्यूज़ शुरू करेंगे। तो आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। सो आज का टॉपिक है graphical representation of motion. Graphical graph आप लोगों ने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा कि ग्राफ के अंदर हम जब भी कोई चीज़ को ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं तो वो बहुत बढ़िया दिखाई देती है, हम इजीली उसको इंटरप्रेट कर सकते हैं, आसानी से उस चीज़ को हम लोग समझ सकते हैं। जैसे आप क्रिकेट का मैच देखते हो तो जब आप रन रेट देखते हो तो वो ग्राफ के ऊपर बनाई होती है, तो आपको ईजिली पता चल जाता है कि कौन से ओवर में रन ज़्यादा बने थे और कौन से ओवर में रन कम बने थे। उसी तरीके से हम लोग जो ग्राफ जो है उससे हम मोशन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, मोशन को हम ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिससे उसको इंटरप्रेट करना बहुत आसान हो जाता है। तो जो सबसे पहला ग्राफ आता है वो होता है डिस्टेंस टाइम ग्राफ। तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ के अंदर आपको कोशिश ये करनी है कि टाइम को एक्स एक्सिस पे रखना है और डिस्टेंस को वाई एक्सिस पे रखना है। तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ के अंदर हम दो चीज़ों के लिए ग्राफ बनाएँगे। पहला ग्राफ बनाएँगे यूनिफॉर्म मोशन के लिए और दूसरा ग्राफ बनाएँगे हम लोग नॉन यूनिफॉर्म मोशन के लिए। तो आइए सबसे पहले हम लोग डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो है वो यूनिफॉर्म मोशन के लिए बनाने की कोशिश करते हैं। अब आपको पता है यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है। यूनिफॉर्म मोशन का मतलब जब इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर हो रही है। तो आप अपने लेफ्ट साइड पे देखिए, यहाँ पर, यहाँ पे आपको टाइम दे रखा है। तो जब टाइम ज़ीरो था तो डिस्टेंस ज़ीरो थी। जब टाइम फाइव हुआ, मान लो टाइम सेकंड्स में है, टाइम जब फाइव हुआ तो डिस्टेंस टेन मीटर हो गई। टाइम जब टेन हुआ तो डिस्टेंस ट्वेंटी मीटर हो गई। यानी कि हर पाँच सेकंड के बाद दस मीटर की दूरी बढ़ रही है। तो जब हमने इसका ग्राफ बनाया यहाँ पे, तो आप देखिए ग्राफ क्या बना, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बना। तो ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है? ये ग्राफ रिप्रेजेंट कर रहा है यूनिफॉर्म मोशन को। अब इस ग्राफ का यूज़ क्या है? देखो हर चीज़ का यूज़ होना चाहिए ना, फ़ायदा क्या है, हमें तो फ़ायदा देखना है। तो इस ग्राफ से हम लोग स्पीड निकाल सकते हैं। स्पीड निकालने के लिए हमें इस ग्राफ की स्लोप निकालनी पड़ेगी। स्लोप कैसे निकाली जाती है? आप यहाँ पे कोई दो पॉइंट ले लीजिए इस लाइन के ऊपर। मैंने एक पॉइंट ये ले लीजिए, ले लिया मान लीजिए, और एक पॉइंट मैंने ये ले लिया, ये वाला। तो स्लोप क्या होती है? ये वाली डिस, ये वाला बटा ये Y axis divided by X axis. अब ये देखिए ये कितना है हमारे पास, दिस इज फोर्टी।
ओके, और ये कितना हमारे पास, this is twenty, तो the slope is to, तो हम कह सकते हैं कि जो स्पीड है वो क्या है, टू मीटर पर सेकेंड। तो आपने इस चीज़ को याद रखना है कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ की जब भी आप स्लोप निकालेंगे तो वो स्लोप हमें क्या बताएगी, वो स्लोप हमें स्पीड के बारे में बताएगी। तो हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ से क्या निकाल सकते हैं, हम बॉडी की स्पीड निकाल सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपने इसको याद रखना है। हम इसके ऊपर न्यूमेरिकल ट्राई करेंगे बाद में। अब हम यही ग्राफ नॉन यूनिफॉर्म मोशन के लिए बनाएंगे। तो यहाँ पे आप देखिए, जब हम नॉन यूनिफॉर्म मोशन की बात करते हैं तो यहाँ देखिए, यहाँ पे क्या हुआ कि जब टू सेकेंड टाइम था तो मीटर डिस्टेंस एक मीटर थी, फिर चार सेकंड पे कितनी हो गई, फोर मीटर हो गई, फिर छः सेकंड पे कितनी हो गई, नौ मीटर हो गई। इसका मतलब जो डिस्टेंस है वो अनइक्वल कवर हो रही है इक्वल इंटरवल टाइम में। तो यहाँ पर जो ग्राफ है वो स्ट्रेट लाइन नहीं बना, वो हल्का सा क्या बना, कर्व बना है। तो ये जो कर्व लाइन है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ये ये चीज़ रिप्रेजेंट कर रही है कि जो आपका मोशन है वो क्या है, वो जो है नॉन यूनिफॉर्म मोशन है, उसके लिए हमने ये ग्राफ बनाया है। तो आपको पता होना चाहिए यूनिफॉर्म के लिए कैसा होगा और नॉन यूनिफॉर्म के लिए ग्राफ कैसा होगा। जैसे हमारे पास डिस्टेंस टाइम ग्राफ होता है, उसमें हमारे पास दूसरी जो कैटेगरी आती है वो कैटेगरी आती है वेलोसिटी टाइम ग्राफ की। तो वेलोसिटी मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बता दिया क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है। तो उसके लिए हम तीन सिचुएशन के लिए जो ग्राफ बनाएंगे, किस किस के लिए, यूनिफॉर्म मोशन के लिए, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए और नॉन यूनिफॉर्म मोशन के लिए। तो आइए पहले हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाते हैं यूनिफॉर्म मोशन के लिए। अब देखिए, अब आपके पास यहाँ पर अगर आप देखें यहाँ पर तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने एक टेबल दिया हुआ है, टाइम दे रखा है और वेलोसिटी। तो वेलोसिटी उसकी चेंज नहीं हो रही, forty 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 forty, time बढ़ रहा है लेकिन वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही। तो ग्राफ बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट लाइन बन रहा है, ऐसे parallel to the time axis. अब ये ग्राफ हमें क्या काम आता है, ये ग्राफ हमें एक चीज़ कैलकुलेट करने के काम आता है। अगर हम इस ग्राफ का एरिया निकाल लेते हैं, एरिया जैसे मान लो आपने ये एरिया निकाला तो ये रेक्टेंगल बन गया। इसका जब आप एरिया निकालोगे तो ये एरिया हमें क्या बताएगा, ये एरिया हमें डिस्प्लेसमेंट के बारे में बताएगा कि डिस्प्लेसमेंट कितनी हुई। तो याद करो जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ है वो हमें स्पीड के बारे में बताता है और वेलोसिटी टाइम ग्राफ हमें अगर उसका एरिया निकाल लेते हैं हम लोग तो वो एरिया हमें क्या बताता है, वो एरिया हमें डिस्प्लेसमेंट के बारे में बताता है। तो हम इजीली हम डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हैं।
अगर हम अब यहाँ पे एक सिचुएशन और आ गई हमारे पास, यहाँ पे क्या सिचुएशन आ गई, यहाँ पर वेलोसिटी जो है वो बढ़ रही है। देखिए वेलोसिटी पहले जीरो थी, फिर ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, और आप देखिए ये वेलोसिटी यूनिफॉर्मली बढ़ रही है। तो ये ग्राफ वैसा ही बना, डिस्टेंस टाइम ग्राफ जैसा स्ट्रेट लाइन बना, लेकिन यहाँ पर ये हमें ग्राफ क्या बताएगा, अगर मैं इसकी स्लोप निकालूंगा तो ये स्लोप हमें क्या बताएगी, एक्सेलरेशन के बारे में बताएगी। एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं हम लोग। तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ दो काम आएंगे, एक तो हमें क्या निकालने के काम आएगा, हमें हमें डिस्प्लेसमेंट, अगर हम इसका एरिया निकालेंगे तो डिस्प्लेसमेंट निकल जाएगा, और अगर मैं इसका क्या निकालूंगा, स्लोप निकालूंगा तो क्या निकलेगी, हमें एक्सेलरेशन निकलेगी। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ से हम दो चीज़ें निकाल सकते हैं। कौन कौन सी चीज़ें निकाल सकते हैं हम, एरिया निकाल, एरिया से हम डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हैं, और अगर हम उसकी स्लोप निकालें तो क्या निकाल सकते हैं, हम उसकी एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं। तो ये हमारे पास एक और ग्राफ है, जब हमारी वेलोसिटी कभी बढ़ रही है, कभी घट रही है, कभी बढ़ रही है, तो ये नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन है। तो ये हमारे पास तीन तरह के ग्राफ, ये इस ये सिर्फ हमें रिप्रेजेंट करेगा और हम इसको स्टडी कर सकते हैं। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज़, ये आप लोगों ने प्लीज़ नोट कर लेनी है। ये जो तीन इक्वेशंस हैं, these are the three equations, ये इक्वेशंस जो हैं इन्हें इन्हें हम कहते हैं, क्या कहते हैं इनको हम लोग, इक्वेशंस ऑफ मोशन। ये कौन कौन सी इक्वेशंस है, पहली है v is equal to u plus A T, दूसरी जो इक्वेशन है वो है s is equal to U T plus half A T square, और थर्ड इक्वेशन जो है वो है two A S is equal to V square minus U square. ये तीन इक्वेशन, अगर आपने ये तीन इक्वेशन को लर्न कर लिया, समझ लिया, अंडरस्टैंड कर लिया, तो मोशन के ऊपर कोई भी न्यूमेरिकल आ जाए आप उसको आप सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे है क्या, u आपने हमेशा इनिशियल वेलोसिटी लेनी है, v आपने हमेशा फाइनल वेलोसिटी लेनी है, s displacement होता है, a acceleration होता है, और t जो होता है वो टाइम होता है। ये आपको याद रख के तीन इक्वेशन, अब क्या दिया है और कौन सी इक्वेशन वहाँ फिट बैठेगी, आप इजीली वो फॉर्मूला लगा के, वो इक्वेशन लगा के लगा के आप इजीली आप न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर आपने एक चीज़ का ध्यान देना है, क्या चीज़ का ध्यान देना है, अगर उसने लिख दिया बॉडी स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट, तो आपने u हमेशा ही जीरो लेना है, आपने u हमेशा जीरो लेना है। अगर उसने लिख दिया बॉडी कम्स टू रेस्ट, रुक गई आगे, तो v आपने जीरो लेना है।
अगर उसकी वेलोसिटी बढ़ रही है, इंक्रीज हो रही है, तो आपने एक्सेलरेशन को पॉजिटिव लेना है, और अगर वो कह रहा है कि स्पीड घट रही है तो आपने एक्सेलरेशन को नेगेटिव लेना है। तो ये आपको इन इन, इन इक्वेशंस को आपने ज़रूर यूज़ करना है और इन इक्वेशन के साथ हम अगले चैप्टर अगले टॉपिक्स के अंदर हम इसके न्यूमेरिकल्स भी हम लोग ट्राई करने की कोशिश करेंगे। तो ये हमने डेरिवेशन भी हम कर सकते हैं, डेरिवेशंस भी आप इसकी कर सकते हो। जैसे अगर मैं ग्राफ बनाऊँ, ये वाला ग्राफ, तो एक्सेलेरेशन क्या होता है, final velocity minus initial velocity upon time. तो acceleration v minus u upon t, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो v is equal to u plus, derivation कर सकते हैं। इसी तरीके से आप दूसरी इक्वेशन की डेरिवेशन भी कर सकते हैं और तीसरी इक्वेशन की डेरिवेशन भी आप कर सकते हैं। बेसिकली आपने याद रखना है कि there are three types of equations हैं हमारे पास, इक्वेशंस ऑफ मोशन है। कौन कौन सी इक्वेशंस ऑफ मोशन है, ये वाली इक्वेशंस ऑफ मोशन आपने हमेशा ही याद रखनी है। और मोशन के अंदर जो लास्ट है वो हमारे पास होता है सर्कुलर मोशन। जब हम गोल गोल घूमते हैं किसी सर्कुलर पाथ के अंदर तो उसको क्या कहा जाता है, उसको यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कहा जाता है। और इसकी एग्जांपल्स बहुत सारी हैं। आप पत्थर घुमाते हैं और या जो सूरज के इर्द गिर्द धरती परिक्रमा कर रही है उसको हम कौन सा मोशन आता है, सर्कुलर मोशन आ जाता है हमारे पास। तो I think आप लोगों को मोशन के बेसिक कॉन्सेप्ट्स पता लग गए होंगे। अब हम कल इसके कुछ न्यूमेरिकल्स ट्राई करेंगे इन मोशंस के ऊपर, और उसके बाद कुछ एमसीक्यूज़ को हम ट्राई, एमसीक्यूज़ के साथ ही हम न्यूमेरिकल्स करने की कोशिश करेंगे। सो स्टे ट्यून रहिए, चैनल को देखते रहिए और मोशन के ऊपर हम लोग कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए thank you, stay safe.